नमस्कार, Prabha Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे harira. Harira उत्तर भारत में प्रसव के बाद दिया जाने वाला पारंपरिक व्यंजन है। harira में मौजूद चीज़ें नई माँ के कमज़ोर शरीर को मजबूत करती हैं। इससे शरीर और मांसपेशियों में होने वाला दर्द कम होता है। harira में मौजूद dry fruits में फाइबर और प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले 10 chhuara और 4 टेबलस्पून khaskhas को अलग-अलग पानी में 2 घंटे के लिए हम भिगो देंगे। उसके बाद हम chhuara के बीज निकाल देंगे और उनको एक ब्लेंडर में डाल देंगे छुआरों को, और जो हमने khaskhas भिगोई थी उसको भी पानी से निकाल के इसी ब्लेंडर में डाल देंगे। khaskhas और chhuara दोनों ही बहुत गर्माहट देते हैं, बहुत फ़ायदा करते हैं। अब इन दोनों चीज़ों को एक साथ हम पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी की ज़रूरत होगी तो वो भी डाल लेंगे और फिर एक बहुत ही स्मूथ पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। इसके बाद 2 टेबलस्पून घी एक कढ़ाई में गरम किया और कुछ dry fruits हम भून लेंगे। सबसे पहले तो 30 बादाम डाले काट के और उनको हम सुनहरा होने तक भून लेंगे। dry fruits अपनी इच्छा अनुसार हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर जितने डालें उतना अच्छा है। अब हमने 20 काजू ले लिए, उनको भी हमने टुकड़ों में काट लिया और सुनहरा होने तक हम इनको भून ले रहे हैं और फिर उसको हम निकाल लेंगे। इन सब चीज़ों को निकाल के एक तरफ हम रखते जा रहे हैं। अब बारी आती है अखरोट की। 10 के करीब अखरोट लिए और उनको भी हमने हल्का सा भून लिया। भूनने के बाद इनको भी निकाल लिया। अब बहुत ही ज़रूरी चीज़ जो कि प्रसव के बाद बहुत फ़ायदा करती है वो है gond. तो gond जो खाने वाला होता है उसको हम लेंगे और एकदम से सारा नहीं डालना है, आधा कप के करीब भूनना है हमें, तो हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और ये एकदम से फूल जाएगा, बिल्कुल जैसे पॉपकॉर्न फूलता है। तो वैसे जब ये फूल जाए और कुरकुरा हो जाए तो इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। तो एक दो बैचेस में जितने में भी आपका सारा भुने उतने में आप भून लीजिए। फिर इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब ये gond रूम टेम्परेचर में आ जाएगा, ठंडा हो जाएगा, ब्लेंडर में डाल देंगे और फिर इसे हम दरदरा पीस लेंगे। gond में calcium, magnesium और अन्य ज़रूरी मिनरल्स होते हैं जो हड्डियों और जोड़ों को मजबूत बनाते हैं। gond का सेवन करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। gond में प्रोटीन और फॉलिक एसिड होता है और इसका सेवन करने से पाचन तंत्र भी बहुत सही हो जाता है। अब हम 1 टेबलस्पून घी और डालेंगे कढ़ाई में और फिर हम 1 कप मखानों को काट के उनको भून लेंगे। मखाने एंटीऑक्सीडेंट से भरे हुए होते हैं और इनको हमें तब तक भूनना है जब तक ये थोड़ी क्रिस्पी ना हो जाए और फिर इन्हें फिर एक तरफ निकाल के रख देंगे। कुछ मसाले डालने हैं हमें इसमें, तो हम डालते हैं उनको 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच ajwain, 1 टेबलस्पून सौंफ, 4 हरी इलायची, 2 लौंग, छोटा टुकड़ा नटमेग का और आधा इंच के करीब दालचीनी।
इसके बाद एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ जो कि इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है वो है सौंठ या अदरक का पाउडर। दो टेबलस्पून हम इसमें अदरक का पाउडर डालेंगे और दो चम्मच haldi जो कि बहुत ही एंटीसेप्टिक होती है, तो ये बहुत आराम देती है नई माँ को। इन सब को पीस के एक पाउडर बना लिया। अब करीब आधा कप के करीब या पौना कप के करीब पानी डालेंगे इसी पाउडर में और फिर से उसको घुमा लेंगे ताकि एक पेस्ट जैसा इसका तैयार हो जाए। दो टेबलस्पून घी कढ़ाई में डाला और फिर इसमें हम ये मसाला डाल के भूनेंगे। बहुत सारा मसाला हमारा ब्लेंडर में लगा रह गया होगा तो हम थोड़ा सा ब्लेंडर में पानी डालेंगे और उसको खंगाल लेंगे और फिर उस पानी को फिर से हम इस कढ़ाई में डाल देंगे ताकि हमारा मसाला वेस्ट ना हो और हम इसको पूरा यूज़ कर सकें। तो इसके बाद हम इस मसाले को भूनते रहेंगे तब तक जब तक कि घी एकदम ऊपर उठ के अलग ना हो जाए। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद मसाले हैं, हर एक मसाले का अपना रोल है इस रेसिपी में। जब ये देखिए भुन गया हमारा मसाला, ये देखिए ऊपर चमक आ गई, बिल्कुल मसाले में घी ऊपर को आ गया है। बहुत ज़्यादा घी हमने नहीं डाला है क्योंकि हर स्टेप में थोड़ा थोड़ा घी डाला है, dry fruits अलग भुने गए हैं, तो जब वो आपस में मिलेंगे तो घी अपने आप भरपूर मात्रा में पहुंच जाएगा। तो हमारा ये मसाला भुन चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे जो chhuara और khaskhas का पेस्ट हमने बनाया था। अच्छे से इस पेस्ट को इस मसाले वाले मिश्रण में मिलाएंगे और फिर इसे हम थोड़ी देर तक भूनेंगे। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि हमें इसकी एक अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए कि khaskhas की खुशबू और chhuara की खुशबू बहुत अच्छी सी आने लग जाएगी और थोड़ा सा इसका रंग भी बदल जाएगा, हमें लग जाएगा कि ये अच्छे से भुन चुका है। तो तब तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए ऑलमोस्ट ये सब भुन के तैयार हो गया है। इस सब को करते हुए हम दूसरी तरफ एक और पैन लेंगे और उसमें एक कप गुड़ डाल के और एक कप पानी डाल के उसको घोल लेना है हमें। उसको आंच पे चढ़ा देंगे और सिर्फ तब तक गर्म करना है तब तक कि इसमें गुड़ घुल ना जाए। गुड़ को थोड़ा छोटे टुकड़ों में ही रखिएगा या पाउडर रखिएगा ताकि ये अच्छे से आराम से जल्दी से घुल जाए। बहुत खौलाना नहीं है, बस घुल गया तो बंद कर दीजिए। और जब ये मसाला भुन गया हमारा तो इसमें हम ये गुड़ का सिरप डाल देंगे और इसको इसमें मिला लेंगे। इसमें चीनी नहीं डाली जाती है, गुड़ डाला जाता है क्योंकि गुड़ में गर्माहट होती है। तो हमारा इस समय जो ये रेसिपी बन रही है इसमें हमारा पर्पज़ ये है कि जो शरीर में जो जाए व्यंजन उसमें गर्माहट भरपूर हो। और अब जो हमने जितने भी dry fruits भुने थे वो सब हम डाल देंगे। उसके अलावा हम डालेंगे कटी हुई बीस किशमिश और दस के करीब पिस्ता, एक चम्मच चिरौंजी, आधा कप कसा हुआ नारियल और जो हमने gond का पाउडर बनाया था उसे भी डाल देंगे और फिर इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लेंगे।
बहुत स्वादिष्ट भी बनता है ये और ज़रूरी नहीं है कि केवल प्रसव के समय ही के बाद ही खाया जाए। सर्दियों में भी कभी-कभी आप एक बार सीज़न में इसको बनाइए और सबको खिलाइए, बहुत ही फ़ायदा करेगा। बच्चों के लिए तो ये विशेष रूप से फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें हर चीज़, हर प्रोटीन सब कुछ मौजूद है। अब इसको मध्यम आंच पे हम पकाते रहेंगे और जब ये अच्छे से पक गया तो हम इसमें जो हमने मखाने भुने थे उनको डालेंगे। मखाने हम इसमें सबसे लास्ट में इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि अगर हम पहले से डाल देंगे तो वो बहुत घुले घुले से हो जाते हैं, वो एकदम पिस से जाते हैं। तो अब हम इसको बस मखाने डालेंगे, एक मिनट के करीब इसको और पकाएंगे और फिर हम इसकी आंच बंद कर देंगे। अब इसको गर्मा गर्म आप सर्व करिए परिवार में और जो स्पेशली जो नई माँ है उसको पिलाइए। बहुत ही ताकतवर पेय है ये और फ़ायदे से भरपूर है। और अगर ज़्यादा बन गया हो तो आप इसको आराम से एक हफ़्ते तक के लिए फ्रिज में उठा के रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत हो, जितनी ज़रूरत हो उसको निकाल के उतना थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। लेकिन खाइए गर्मा गर्म ही, क्योंकि इसका फ़ायदा तभी है जब इसको गर्मा गर्म खाया जाए। तो यदि रेसिपी अच्छी लगी तो मेरा चैनल Prabha Ki Rasoi सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि नई रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। धन्यवाद।